माहौल है। शक्ति के बारे में कुछ बातें करना प्रासंगिक रहेगा। शिव केंद्र है, शिव सत्य है, शिव वो हैं जिन तक मन मन रहकर पहुंच नहीं सकता। शिव को तो रहस्य रहना है सदा। शक्ति मन है, संसार है। शिव में स्थिरता है, अचलता है। शक्ति में गति है, चलनशीलता है। शक्ति जीवन है, शक्ति वो सब कुछ है जिससे आप एक मनुष्य होकर के संबंध रख सकते हैं। शक्ति भाव है, शक्ति विचार है, शक्ति में संसार के सारे उतार चढ़ाव हैं, आंसू हैं और मुस्कुराहटें हैं। इन नौ दिनों में नवरात्रि में shakti ke 9 रूपों की पूजा बताती है हमको कि संसार के जीवन के समस्त रूप पूजनीय हैं और वो बहुत कुछ हमको धर्म के विषय में सिखा जाती है। कहा गया है हमसे कि सत्य अरूप है, सत्य अचिंत्य है, निर्गुण है, निराकार है। लेकिन जब आप shakti ke 9 रूपों को पूजते हो तो आपसे उससे आगे की एक बात कही जाती है, ऐसी बात जो ज़्यादा सार्थक, व्यवहारिक और उपयोगी है। सत्य होगा अरूप, पर हम रूपों में जीते हैं। सत्य होगा अचिंत्य, पर हम विचारों और भावों में जीते हैं। सत्य होगा निराकार, पर हम तो आकार और रंग और देह में जीते हैं। सत्य होगा असीम, पर हमारा तो सब कुछ ही सीमित है। जिन्होंने असीम की पूजा शुरू कर दी, जिन्होंने निर्गुण निराकार को पकड़ने की चेष्टा कर ली, जिन्होंने ये कह दिया कि वो सब कुछ जो प्रकट और व्यक्त है वो तो क्षुद्र है और असत्य है, उन्होंने जीवन से ही नाता तोड़ लिया। उनका मन बिल्कुल शुष्क और पाषाण हो गया।
अरूप तक जाने का एकमात्र मार्ग रूप है। सत्य तक जाने का हमारे लिए एकमात्र मार्ग संसार है। शिव के अन्वेषण का एकमात्र मार्ग शक्ति है। जिन्होंने संसार से किनारा कर लिया ये कह के कि संसार तो सत्य नहीं, उन्होंने संसार को तो खोया ही, सत्य से भी और दूर हो गए। shakti ke 9 roop बताते हैं हमको कि जीवन अपने समस्त रंगों में सम्माननीय है, प्यारा है, पूजनीय है। धर्म जीवन को काटने की बात नहीं है कि कुछ बातों का, कुछ पहलुओं का, कुछ रंगों का निषेध कर दिया। करा जा सकता है, सीखा जा सकता है, बहुत मुश्किल नहीं है। आप अपने आप को शिक्षा दे सकते हैं कि होठों को इतना सख्त बना लें कि वो मुस्कुराए नहीं, कि आंखों को ऐसा पत्थर कर लें कि वो रोए नहीं, कि मन को ऐसा जड़ कर दें कि वो कभी तरंगित ही ना हो। पर ये शिक्षा धर्म नहीं है। हमने तो वैसे भी अपने ऊपर हजार वर्जनाएं लगाई हुई हैं, उन वर्जनाओं को और बढ़ाने का नाम धर्म नहीं है। और ये बड़े अचरज की बात है कि ऐसे लोग, हमारे जैसे लोग जो पहले ही बंधे हुए हैं, जो पहले ही अपनी बेड़ियों से आगे जाने में असमर्थ मालूम होते हैं, वो लोग उन्हीं दायरों को और उन्हीं बेड़ियों को और सख्त और मजबूत और जड़ करने को धर्म का नाम दे देते हैं। जैसे कि कोई बीमार अपनी बीमारी को और गहरा करने को स्वास्थ्य का नाम दे देता हो। धर्म है पूर्ण मुक्ति, और पूर्ण मुक्ति की बात बंधनों के परिप्रेक्ष्य में ही संभव है, अन्यथा मुक्ति की बात क्या, प्रासंगिकता क्या। हम उल्टा सोच लेते हैं, हम कहते हैं मुक्ति का अर्थ है जीवन से मुक्ति। मुक्ति का अर्थ है जीवन पर पड़े बंधनों से मुक्ति। जीवन मुक्त की बड़ी सुंदर अवधारणा रही है हमारे यहाँ, और जीवन मुक्त का अर्थ बहुधा लगा लिया जाता है जीवन से मुक्त। जीवन मुक्त का अर्थ होता है जिसका जीवन मुक्त हो बंधनों से, जीवन से मुक्त नहीं, मुक्त जीवन वाला वो हुआ जीवन मुक्त, जो मुक्त जीवन जीता हो। और मुक्त जीवन जीने का अर्थ है जीवन के सभी चेहरों को गले लगा पाने का साहस, का प्रेम। अक्सर लोग धार्मिकता की ओर आते ही इसलिए हैं क्योंकि वो कुछ छोड़ना चाहते हैं, कुछ त्यागना चाहते हैं। और आप तथाकथित धार्मिक लोगों को देखेंगे तो उनमें एक खास रूखापन पाएंगे अक्सर।
उनकी ऊंचाई नापने का पैमाना ही यही होता है कि उन्होंने क्या छोड़ रखा है, कि वो कितने अद्भुत हैं, असाधारण हैं। और असाधारण होने का अर्थ ही यही होता है कि वो सब कुछ जो साधारण है, सरल है, जीवन के सहज प्रवाह में सम्मिलित है, तुम उससे किनारा कर लो, तुम उसे हीन मानो, तुम उसे त्याज्य मानो। ये धार्मिकता की बड़ी विद्रुप परिभाषा है। वास्तविक रूप से धार्मिक व्यक्ति जीवन के साथ एक होता है। उसने अपने और जीवन के बीच की सारी दीवारें गिरा दी होती हैं। वो जीवन के सहज प्रवाह में निर्विरोध बह रहा होता है और जीवन सब कुछ लेकर के आएगा। एक सीमित व्यक्ति, एक सीमित मन, एक सीमित देह के साथ जितने भी अनुभव हो सकते हैं वो सारे अनुभव जीवन दिखाएगा। इन अनुभवों से आपको चोट लग सकती है, इन अनुभवों से आप गौरवमंडित हो सकते हैं, ये अनुभव आपको बहुत रुच सकते हैं, ये अनुभव आपको बड़े अप्रिय लग सकते हैं, कटु लग सकते हैं। इन्हीं में जीना और इन्हीं के विरोध से मुक्त रहना धार्मिकता है। आप बैठ करके उपनिषदों का पाठ कर रहे हो और सूचना आ जाए कि आपके दोस्त की मौत हो गई है और आप कहें कि नहीं, अभी तो गीता का पाठ कर रहा हूं और कृष्ण यही तो समझा रहे हैं कि ना कोई आता है ना कोई जाता है, ऐसा कोई समय नहीं था हे अर्जुन जब ये लोग नहीं थे या तुम नहीं थे या मैं नहीं था। तो खास गीता के पाठ के समय मैं मृत्यु की खबर को वजन कैसे दे सकता हूं? यदि आप ये कह रहे हैं तो आप घोर अधार्मिक हैं। अब गीता को आपने नियम बना लिया है, अब गीता आपके लिए मात्र शब्द है।
आप भूल ही गए हैं कि गीताकार स्वयं मुरली भी बजाता था, हंसता भी था, रोता भी था और विरह वेदना में छटपटाता भी था। जापान की कहानी है, एक ज़ेन गुरु थे, उनकी मृत्यु हो गई, उनके शिष्य विलाप करने लगे। जीवन भर आचार्य ने और उनके शिष्यों ने सबसे स्थिरता की और अनासक्ति की बातें करी थी। उन्हें देख करके यूं लगा था ज्यों विराग की मूर्ति हो। और आज इस क्षण पे जब गुरु का देहावसान हुआ, शिष्य रोते नजर आए। तो आसपास के लोगों ने आकर के कहा कि आपके गुरु तो कहते थे और आप भी कहते थे कि सब कुछ शून्य है, देह द्वैत है, शरीर प्रतीति मात्र है, एक आंतरिक परम शून्यता है और वही एकमात्र सत्य है, तो अभी रोना कैसा? उन्होंने कहा ठीक, शून्य है, सत्य है, पर हम तो देह के लिए रोते हैं, सत्य के लिए कौन रो रहा है, शून्य के लिए कौन रो रहा है? गुरु थे, प्यारे थे, हमें उनका शरीर भी प्यारा था, शरीर चला गया है, हम शरीर के लिए रो रहे हैं, इतना भी हक नहीं है हमें। ये धर्म है। जब आप आत्मा के समक्ष समर्पित होते हैं तब आपको यह अधिकार मिल जाता है कि आप निसंकोच संसार के हो सके। हम कहाँ निसंकोच संसार के हो पाते हैं? हम तो डर जाते हैं। संसार कौन नहीं है जिसे दुश्मन न प्रतीत होता हो।
कौन नहीं है जिसने संसार के खंड न कर रखे हों? कौन नहीं है जिसने अपनी सुरक्षा के लिए दीवारें न बना रखी हों? धर्म सत्य सत्य जपने का नाम नहीं है। धर्म संसार में अपने इर्द गिर्द खड़ी की गई इन दीवारों को ढहाने का नाम है। आप उन दीवारों के मध्य बैठ करके अलख जगाते रहें, मैं ब्रह्म हूं, मैं आत्मा हूं। आप शास्त्रों के श्लोकों का उच्चारण करते रहें, उन सारे श्लोकों से ज्यादा बड़ी हकीकत वो दीवारें होंगी। और यदि दीवारें नहीं हैं और खुले आसमान के नीचे सीमाओं से मुक्त आप बस रमण कर रहे हैं, चाहे समाज में, चाहे संसार में, चाहे जंगल में, जन में, चाहे वन में, तो आप फिर ब्रह्म ही हैं। ब्रह्मत्व ब्रह्म ब्रह्म जपने का नाम नहीं है, ब्रह्मत्व असीम हो जाने का नाम है। दीवारें गई नहीं कि आप ब्रह्म। ब्रह्म शब्द वृहद शब्द के बहुत निकट है। वृहद माने वो जो बड़ा, जिसके दायरे नहीं, जो दायराबद्ध वो कष्ट में, जो दायरों से मुक्त वो ब्रह्म के आनंद में। अब होठों से वो कुछ कहे ना कहे, फर्क क्या पड़ता है? ब्रह्म कोई होठों की बात थोड़े ही है। आप लोग यहां आए हैं, मेरा अनुरोध है कि धर्म को जीवन की अवज्ञा मत बना लीजिएगा, धर्म को एक कृत्रिम गंभीरता मत बना लीजिएगा।
वयस्कता, प्रौढ़ता, मैच्योरिटी के नाम पर धर्म को एक बोझ सा मत बना लीजिएगा। ऐसे लोगों को दिन रात देखता हूं, इसीलिए ये विनय करनी पड़ रही है। आम जीवन में आप अपने आप को पूरा अधिकार देते हैं हंसने का, खेलने का। आप जब उपनिषदों के साथ भी बैठें तो अपने आप को उनसे खेलने का हक दें। आप मुझसे बात कर रहे हैं, बीच में कुछ गलत नहीं हो जाएगा यदि आप ठहाका मार दें। ठहाका नहीं मार सकते तो कम से कम मुस्कुरा ही दीजिए। धर्म का मतलब मुर्दा हो जाना नहीं है। लेकिन मैं देखता हूं कि धार्मिक आयोजनों में अधिकांशतः वही लोग जुड़ते हैं जो या तो मर चुके होते हैं या जिनकी मरने की पूरी तैयारी होती है। धर्म परम जीवन है। shakti ke 9 चेहरों को जीवन का अनंत चेहरा समझिएगा। जीवन के अनंत रूपों के पर्याय हैं shakti ke 9 roop. हम्म एक सुंदर है तो दूसरा भी सुंदर है। एक क्रूर लग सकता है, दूसरा मोहक लग सकता है, कोई फर्क नहीं पड़ता। एक में मां है और दूसरे में संहार कर्त्री। एक रूप में जीवन दे रही है, दूसरे रूप में जीवन ले रही है। एक रूप में विद्या दे रही है, एक रूप में ऐश्वर्य, एक रूप में किसी की अर्धांगिनी है, एक रूप में जगत जननी है। आप देख रहे हैं ये सारे रूप आपसे कितने जुड़े हुए हैं। ये देख रहे हैं कि इन सब का हमारे निजी जीवन से कैसा वास्ता है। जब आप इनकी पूजा करने जाएं तो समझ लीजिएगा कि आप उनकी नहीं, अपने ही जीवन के भिन्न भिन्न पहलुओं की पूजा कर रहे हैं। और यदि आप अपने जीवन के पहलुओं की पूजा करे बिना पहुंच गए मां को तर्पण देने, तो आपकी भेंट व्यर्थ ही जानी है।
आप घर बैठे हैं, आप खाना खा रहे हैं, ये जीवन का एक रूप है, इसको आदर देना सीखिए। ये कोई हीन बात नहीं है। अलौकिक घटनाओं की तलाश में ना रहे कि आदरणीय तो कुछ तभी हुआ जब वहां कुछ विलक्षण हो, पारलौकिक, असाधारण। हम तो बैठ करके रोटी सब्जी खा रहे हैं, इस बात को क्या महत्व देना, वो परम घटना है। ऐसा समझिए कि जैसे आप मंदिर में ही हैं। हम्म जन्म होता है एक बच्चे का आपके यहां पर, परम घटना है। मृत्यु घटती है आपके यहां, परम घटना है। और जन्म और मृत्यु जब मैं बोल रहा हूं तो ये तो फिर भी विरल घटनाएं हैं, कभी कभी होती हैं। जो रोजमर्रा की साधारण घटनाएं हैं, इनको आप शक्ति का नृत्य समझें, नृत्य की कलाएं समझें। कुछ नहीं कर रहे आप, कुर्सी पर बैठे हैं, अखबार पढ़ रहे हैं, या थक कर आए हैं, नहाने चले गए हैं। ये जीवन का नृत्य ही तो है। आप पड़ोसी से बातचीत में मग्न हैं, आप टीवी देख रहे हैं, आप कोई किताब पढ़ रहे हैं, शाम को आए हैं, आप बच्चे से बात कर रहे हैं, या खिड़की से बाहर देख रहे हैं डूबते हुए सूरज को, या अपनी अर्धांगिनी के साथ है। ये सब घटनाएं रोज घटती हैं और चूंकि रोज घटती हैं तो हमें लगता है इनमें तो कुछ खास नहीं। नवदुर्गा आपको बताने आई है कि इन्हीं में ही सब कुछ खास है और इनके अतिरिक्त कुछ और खास होता नहीं। और जो इनमें सत्य को नहीं देख सकता, सत्य फिर उसके लिए है नहीं। मैं दोहरा के कह रहा हूं, संसार की गहराइयों में ही सत्य पाएंगे आप, संसार से पलायन में नहीं। और जो संसार की गहराइयों में उतरने से डरते हैं, जिन खोजा तिन पाइयां गहरे पानी पैठ, इस पानी को, इस प्रवाह को बुद्ध ने जीवन कहा है। इसी में गहरे बैठ बैठना होता है, इसी में गहरा गोता मारना होता है।
और आगे आप डरते हैं, मैं बौरा डूबन डरा रहा किनारे। यदि आप डूबने से डरते हैं, अगर जीवन का कोई भी पक्ष आपको आतंकित कर जाता है, तो सत्य आपके लिए नहीं है, क्योंकि शिव की अभिव्यक्ति ही तो है शक्ति। शिव का वो रूप जो आपके सामने आ सके, जिसे मन जान सके, जिसे इंद्रियां पहचान सके, उसको शक्ति कहते हैं। और सत्य की अभिव्यक्ति ही तो है संसार। निराकार आएगा आपके सामने तो पकड़ लेंगे क्या? कहिए, आपकी आंखों ने कभी कुछ भी निराकार देखा है क्या? हम्म हम तो मलिनताओं में जीने वाले जीव हैं। कुछ बिल्कुल निर्मल निर्विकार आ गया आपके सामने तो उससे क्या रिश्ता बनेगा आपका? जीवन की तथाकथित मलिनताओं में, विकारों में ही बिना शिकायत के बैठना होता है। और शिकायत करने का मौका तो आपको मिलेगा, क्योंकि मलिनता मलिनता है, विकार विकार है। आपको लगेगा कि हम कहें कि देखो ये सब झूठ है, गलत है, गंदा है। नहीं, झूठ लग सकता है, गलत लग सकता है, गंदा प्रतीत हो सकता है, उससे भागिए मत। यहां त्यागने लायक कुछ भी नहीं है। त्यागना है तो त्यागने का भाव त्याग दीजिए। यहां कुछ ऐसा नहीं है जो इतना हीन है कि आप कहें कि ये तो तुच्छ, मैंने छोड़ा इसको, या कि ये कह दीजिए कि रचनाकार से ज्यादा बड़ी है आपकी होशियारी। आप कह रहे हैं उसने बनाया, हमने त्यागा। गॉड प्रपोजेस, मैन डिस्पोजेस। करते तो हम यही है ना। हम्म कहीं पर छू पा रहा हूं आपको? हम्म आत्मा अजर अमर होगी। आपका देह से बड़ा गहरा संबंध है और ये देह दोबारा नहीं मिलेगी। देह का तो एक ही जीवन है और मौका बीतता जा रहा है, जीवन गुजरता जा रहा है, और मत चूकिए। सत्य की इतनी बातें करते हैं तो सत्य पर जरा भरोसा भी रखिए। कुछ ऐसा नहीं हो जाने वाला है कि आप टूट जाएं। कोई अनुभव इतना विकराल नहीं हो सकता कि आपको तोड़ निचोड़ दे, और यदि वो आपको खंड खंड कर भी देता है तो भी क्या होगा, गुजरिए ना उससे। आप पाएंगे कि टूटने के बाद भी, कचरा हो जाने के बाद भी, धूल धुआं हो जाने के बाद भी आप शेष हैं। अब सत्य है, शक्ति के केंद्र में सत्य है। वास्तव में जब शिव और शक्ति का निरूपण किया जाता है चित्रों में तो बड़े भ्रामक तरीके से किया जाता है। यूं दिखा दिया जाता है, आपने अर्धनारीश्वर की मुद्राएं देखी होंगी कि आधे शिव हैं और आधी शक्ति। ये बात बचकानी है। शक्ति ही शक्ति है, शिव कहीं नहीं है। संसार ही संसार है, सत्य कहीं नहीं है। मात्र शक्ति को प्रतिबिंबित किया जाना चाहिए, शिव का कोई निरूपण हो नहीं सकता। और यदि इतना ही शौक है आपको शिव को प्रदर्शित करने का, तो शक्ति के हृदय में एक बिंदु रूप में शिव को दिखा दें।
शक्ति यदि पूरा विस्तार है तो उस विस्तार के मध्य में जो बिंदु बैठा हुआ है वो शिव है। तो यदि आपको शिव को दिखाना भी है, निरूपित भी करना है, वर्णित करना है, तो शक्ति के हृदय के रूप में करें। ये तो बड़ी अजीब बात है कि आपने दो चित्र लिए और दोनों को आधा आधा जोड़ दिया और कह दिया ये अर्धनारीश्वर हो गए, ये शिव शक्ति हो गए। शिव शक्ति ऐसे नहीं होते। मैं फिर कह रहा हूं, मात्र शक्ति ही शक्ति है। कैसे पहुंचोगे शिव तक? शक्ति के दिल में जो बैठा है उसे शिव कहते हैं। अब पहुंचना है शिव तक तो क्या करोगे? कहिए, क्या किया जा सकता है?
सत्य।
शक्ति को ही अंगीकार करना पड़ेगा, और शिव को तुम पाओगे कहां? शक्ति के हृदय में है वो, शक्ति के आंचल में है। और शक्ति माने संसार, शक्ति माने संसार के सारे पहलू, सारी ऊंच नीच, उसके अलावा कहां मिलने वाले हैं? हम्म समझ रहे हैं? शिव की आराधना बिना शक्ति के पूरी हो नहीं सकती। वास्तव में आराधना तो शक्ति की ही हो सकती है, और जिसने शक्ति की आराधना कर ली उसने शिव को पा लिया। और जो शक्ति को दरकिनार कर शिव की ओर जाना चाहे वो भटकता ही रहेगा। ये भूल बहुत आम है, इसलिए इसकी चर्चा कई बार कर रहा हूं।
कहिए,
तो सत्य की खोज स्वयं में नहीं हो सकती बजाय शक्ति के स्वयं में।
आप हैं कौन? आप अपने में खोजने निकलेंगे तो आप क्या अपने आप को संसार से अलहदा पाएंगे? प्रश्न है कि क्या सत्य की खोज स्वयं में नहीं हो सकती? क्या सत्य को शक्ति में ही खोजना जरूरी है? आप हैं कौन? आप अपने आप को जब भी देखेंगे आप अपने आप को किसी न किसी रिश्ते में पाएंगे। आप अपने आप को हमेशा संसार से जुड़ा हुआ पाएंगे। तो जो ये भी कहें कि मुझे तो सत्य को स्वयं में खोजना है, वो यही पाएंगे कि ये जो स्वयं है, ये जो मैं है, ये पूरा संसार है, क्योंकि ये सदा संसार से जुड़ा हुआ है। आप अपने को देखने निकलेंगे, आपको संसार को देखना ही पड़ेगा। तो आप चाहें तो दुनिया को देख लें, आप चाहें तो स्वयं को देख लें, एक ही बात है, क्योंकि आप और दुनिया बड़े गहरे तरीके से जुड़े हुए हैं। अपने आप को देख ही नहीं पाएंगे बिना दुनिया को देखे। हम्म
फिर दुनिया में ही हम भ्रमित हो जाएंगे, दुनिया से बाहर कैसे निकलेंगे?
जिसे हम कहते हैं दुनिया में भ्रमित हो जाना या दुनिया में फंस जाना, वो क्या है? दुनिया में आप फंस तभी जाते हैं जब आप दुनिया से वो अपेक्षा कर रहे हो जो दुनिया दे नहीं सकती, या आप दुनिया से उस बात के लिए डरे हों, दुनिया की उस ताकत से डरे हों जो ताकत दुनिया के पास है ही नहीं। जब आपने संसार को समझा न हो तब संसार आपको बहुत डरावना लग सकता है। ठीक वैसे जैसे कि एक बंद कमरे से आवाजें आ रही हों, और आवाजें सिर्फ इसलिए आ रही हैं क्योंकि अंदर एक छोटा सा कुत्ते का बच्चा बंद है, वो कूदफाद मचा रहा है, वो सामान गिरा रहा है, कुछ शोर कर रहा है, आवाजें हो रही हैं, कमरे में अंधेरा है, आप कमरे के बाहर हैं, आपको बहुत डर लग सकता है। अब मालूम है क्या है? अब फंस गए हैं आप और कुत्ता दोनों। इसे कहते हैं संसार में फंस जाना। यही मत समझिएगा कि कुत्ता कमरे में फंस गया है, कुत्ता कमरे में फंस गया है और आप कमरे से बाहर फंस गए हैं। और फंस सिर्फ इसलिए गए हैं क्योंकि बीच में एक दरवाजा है जिसे खोल पाने की आप हिम्मत नहीं कर पा रहे।
फंसता संसार में आदमी सिर्फ तब है जब डर के मारे या लोभ के मारे वो संसार को देख ही ना पाए, संसार के करीब ही ना जा पाए। साहस करके आपने दरवाजा खोला नहीं कि अब दोनों ही फंसे हुए नहीं रह गए। कुत्ता भी अब फंसा नहीं है, निकल के भागेगा, और आप भी अब फंसे हुए नहीं हैं। आपके डर नहीं तो आपको फंसा लिया था, तमाम संशय खड़े कर दिए थे। संसार से मुक्ति तभी हो पाएगी जब संसार के बारे में कल्पनाएं करने की जगह आप संसार के करीब जाएं और उसका तथ्य जान लें। जब आप तथ्य जानते हैं तो वहां आप कुछ ऐसा पाते ही नहीं जो इतना बड़ा हो कि आपको गुलाम बना ले, या कि इतना भ्रामक हो कि आप पर जादू चला दे। संसार से दूर दूर रहेंगे, संसार के गुलाम बन जाएंगे। संसार में जितना बैठेंगे संसार से उतने मुक्त होते जाएंगे। ये बात सुनने में थोड़ी अटपटी लगती है, पर इसको समझिएगा। आप जिससे दूर हो गए आप उसी के गुलाम बन गए, क्योंकि दूर होने का मतलब है कि अब तथ्य की जगह विचार ले लेगा, और जो आपके मन में विचार बन के आ गया वो आपका राजा हो गया, आपका मालिक हो गया। आप किसी स्त्री से दूर होते हैं, वो आपकी मालकिन बन जाती है। क्यों? क्योंकि अब वो आपके ख्वाबों, ख्यालों, कल्पनाओं में आती है। अब वो राज कर रही है आपके ऊपर। आप चले जाएं करीब, करें साहस, परिणाम जो भी होता हो, अब कम से कम कल्पनाओं के लिए तो जगह नहीं बची ना। तथ्य से रूबरू हो गए आप, मन मुक्त हो गया, मन मुक्त हो गया। कई बार तो ये हमारी आंतरिक साजिश होती है कि कहीं मुक्त ना हो जाएं, इसलिए हम जानबूझ करके फासला कायम रखते हैं। पास गए तो राज खुल जाएंगे, राज खुल गए तो मन के सारे बहाने और बहलावे और मनोरंजन विलीन हो जाएंगे। तो पास जाओ ही मत, दूर बैठे बैठे धारणाएं बनाते रहो, खूब किस्से बनाओ।
आपका जो धुर दुश्मन हो उससे आपकी दुश्मनी कायम ही इसीलिए है क्योंकि आपकी उससे दूरी है। आप करीब जाकर के उससे दुश्मनी निभा के दिखाओ, आप उसके करीब गए नहीं कि दुश्मनी निभाना मुश्किल हो जाएगा। मजेदार बात यह है कि यही बात दोस्तों पर भी लागू होती है। आप अपने दोस्तों के बहुत करीब चले गए तो दोस्ती निभाना भी मुश्किल हो जाएगा। हम जो कुछ भी निभाते हैं वो हमारी धारणाएं ही तो होती हैं, सब कुछ सुनियोजित ही तो होता है। इस रिश्ते में ऐसे ऐसे आगे बढ़ना है। हम कहाँ किसी के करीब जा पाते हैं। हो सकता है कि आपका आपके अभिभावकों से, आपकी माँ से, पिता से रिश्ता ठीक उतना पुराना हो जितनी आपकी उम्र है, लेकिन कभी आपने उनको व्यक्तियों की तरह देखा क्या? कभी आप वास्तव में उनके करीब जा पाए क्या? कभी पिता से इंसान की तरह बात करी क्या? बीच में एक धारणा को रख करके बात करी, उस धारणा का नाम है बाप बेटे का संबंध।
रोल प्ले हो गया।
हम्म तो आपका जो सवाल है वो बड़ा आम सवाल है और बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है। आप कह रहे हैं कि मैंने कहा कि सत्य तक संसार से होकर ही जा सकते हैं और शिव तक शक्ति ही ले जा सकती है, लेकिन अगर संसार में प्रविष्ट होने पर संसार में ही फंसकर रह गए तो? और हमें सुधी जनों ने खूब बताया है कि संसार भूल भुलैया है, कि एक बार घुसे नहीं कि फंस ही जाओगे। मैं भी कह रहा हूं कि घुसोगे तो फंसोगे, पर फंसोगे सिर्फ तब जब तक पूरी तरह नहीं घुसे। जो पूरी तरह घुस गया वो पार हो जाता है, जो पूरा समा गया वो तर गया, जो डूबने से डरा वो मरा। डूब जाओ बिल्कुल, मिल जाएगा किनारा। संसार को तो हम ऐसे देखते हैं ना जैसे कोई अबूझ पहेली हो, जैसे कोई अनहोनी घटना हो।
जैसे कोई दुश्मन खड़ा हो और हमें आक्रांत कर रहा हो। संसार के प्रति हमारा रवैया ही यही है कि ये कोई भयावह जगह है, अनजान लोगों से भरी हुई, जहां कभी भी कुछ भी अप्रिय घट सकता है और जहां यदि कुछ ठीक होना है तो उसके लिए मुझे तैयारी और प्रयोजन करना पड़ेगा। हम्म
थ्रेटनिंग लगता है सब।
हाँ, संसार ना हुआ धमकी हो गया। उस धमकी को कुछ लोग अपॉर्चुनिटी भी बोलते हैं, अवसर। पर बात एक ही है, जब आप कहते हैं कि अवसर है तो आप यही तो कह रहे हैं कि देखना बीत ना जाए, धमकी हो गया। जब आप कहते हो कि जिंदा रहने के लिए, बचे रहने के लिए, कायम रहने के लिए इस अवसर को भुनाना जरूर, तो यह भी तो एक धमकी ही है। भविष्य की सारी चिंताएं धमकियां ही तो हैं, चेतावनियां ही तो हैं, और भविष्य की सारी आशाएं भी चेतावनी से कुछ कम है क्या? संसार में हम वैसे नहीं रहते जैसे मछली पानी में रहती है, जैसे पक्षी आकाश में रहता है, वैसे कहां रह पाते हैं? हुँ? कोई आपको परिचित मिल जाए तो आप एक सधी हुई मुस्कान अपने चेहरों पर ले आ लेंगे। किसी अनजाने को देख करके मुस्कुराहट कितनी कम फूटती है। हम्म हुआ है कभी कि आप जा रहे हैं और मिल गया कोई धुर अजनबी और आपने कहा इधर आ भाई, गले लग जा, और गले लगने के बाद आपने नाम भी नहीं पूछा, वो अपने रास्ते आप अपने रास्ते। ऐसा होता कहाँ है? पर किसी तोते को देखिएगा, वो जाता है और किसी भी वृक्ष पर ऐसे बैठ जाता है जैसे घर ही हो उसका। हम कर पाते हैं? राह के कुत्तों को भी देखिएगा, अजनबियों से भी मिल लेते हैं ऐसे जैसे जन्मों का वास्ता हो। हम कर पाते हैं? हमारे लिए संसार एक चुनौती है, एक चेतावनी है, एक खतरा है।
नवदुर्गा हमें सिखा रही है कि काली भी प्यारी है। जहां तुम्हें डर लगे वहां भी प्रवेश से चूकना मत, क्योंकि डर की गहराइयों में भी मुक्ति है। जाओ, अपने डर के भीतर जाओ।